तो बच्चों, अभी तक हमने Centre of Mass का जो भी कंसेप्ट सीखा वो डिस्क्रीट मास सिस्टम्स के लिए सीखा, यानी कि वहाँ पे हमारा सिस्टम डिफरेंट पार्टिकल्स के कॉम्बिनेशन से बना होता है। अब जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर हम चर्चा करेंगे Continuous Mass Systems या Continuous Mass Distribution के बारे में। तो पहले तो समझ लें कि Continuous Mass Distribution होता क्या है। आपकी स्क्रीन पर जो बॉडी दिख रही है येलो कलर की, देखिए और पहचानिए कि क्या ये अलग-अलग पॉइंट से मिलके बनी हुई है? नहीं। अगर हम इसे देखें तो इसकी एक डेफिनेट बाउंड्री है और साथ ही साथ इसमें अलग-अलग पॉइंट्स का कलेक्शन नहीं दिखाया गया है। यानी इससे हमें ये पता चलता है कि इसमें हर एक point as a whole body से कनेक्टेड है, अपने नेबरहुड से कनेक्टेड है, या हम आसान भाषा में बोलें तो एक Continuous Mass Distribution की पहचान इस बात से होती है कि उसमें गैप्स ना हो। पहले थ्योरी में जो हमने पढ़ा वो डिस्क्रीट मास डिस्ट्रीब्यूशन था, वहाँ पे पार्टिकल्स के बीच में गैप्स भी थे, अलग-अलग पार्टिकल्स के कॉम्बिनेशन से बना था सिस्टम। यहाँ पे सिस्टम ऑल्दो पार्टिकल्स के कॉम्बिनेशन से ही बना है, लेकिन हम यहाँ पे कोई भी गैप कंसीडर नहीं करते, पूरी बॉडी का मास डिस्ट्रीब्यूशन हम कंटिन्यूअस मानते हैं। आप देख सकते हैं बच्चों कि यहाँ पे कहीं पे भी गैप्स नहीं दर्शाया गया है। तो इस तरह से जब हम एक सिस्टम को रिकॉग्नाइज करते हैं तो हम इसका ये समझेंगे कि ये Continuous Mass Distribution वाला ट्रीटमेंट है। तो बच्चों, पहले तो चीज़ें आसान थीं, आपको पॉइंट मास दिया हुआ है, उसकी पोजीशन दी हुई है, यानी कि उसका, अ, लाइक पोजीशन वेक्टर दिया हुआ है, और आप फॉर्मूला अप्लाई करते हैं और Centre of Mass मालूम कर लेते हैं। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग होगा जानना कि Continuous Mass Systems के लिए, इस मास डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हम कैसे Centre of Mass find out करें। तो बच्चों, बेसिक कंसेप्ट यहाँ पर भी सेम है, आपको ये नहीं भूलना है कि Centre of Mass होता क्या है। अगेन मैं दोहराना चाहूँगा, Centre of Mass वो पॉइंट है जिसके आसपास मास का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इवन है, वो एक समान है। या दूसरी परिभाषा इसकी ये है कि यह वो बिंदु होता है किसी भी सिस्टम में जहाँ पर हम मानते हैं कि सारा का सारा मास कंसंट्रेटेड है या फोकस्ड है। तो बच्चों याद करिए जो फॉर्मूला था आपके Centre of Mass के लिए डिस्क्रीट सिस्टम में कि R C O M is equal to summation M I R I divided by total M, कुछ उसी तरह का यहाँ पे भी सेटअप है। आपको क्या करना होगा, एक एलिमेंट मास कंसीडर करना होगा। जैसे हम वहाँ पे पॉइंट मास लेते थे, वहाँ पे यहाँ पे आप एक एलिमेंट मास लीजिए। अब आप इसके लिए सॉल्व करेंगे अगर, तो आपका फॉर्मूला निकल के आता है Centre of Mass के पोजीशन वेक्टर के लिए Integral of R D M divide by integral of D M. अब बच्चों अगर आप इसको पिछले फॉर्मूले से कंपेयर करें तो आप देखेंगे कि वहाँ पे इंटीग्रल की जगह समेशन का साइन था और प्रोडक्ट लगभग वही था। वहाँ पे आप एक रैंडम मास चुनते हैं जिसको आप एम आई से इंडिकेट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक एलिमेंट मास चुना है जिसे मैं डी एम से इंडिकेट कर रहा हूँ और आर उसका पोजीशन वेक्टर होगा। Divided by integral D M, यानी कि आप ऐसे छोटे-छोटे जितने भी एलिमेंट्स लेते हैं सारे एलिमेंट्स के मासेस का सम होगा। तो बेसिकली ये आपके सिस्टम का मास, या यूँ कहें कि ये टोटल मास निकल कर आएगा। तो बच्चों ये फॉर्मूला जो डेवलप करा गया है ये उसी तर्ज पे डेवलप करा गया है। अब चूंकि हमको Centre of Mass का पोजीशन वेक्टर चाहिए, तो पोजीशन वेक्टर डिफाइन करने के लिए थ्री डायमेंशंस में हमें उसके तीनों कंपोनेंट्स की आवश्यकता होगी, यानी एक्स कंपोनेंट, वाई कंपोनेंट और जेड कंपोनेंट। तो प्रोसीजर वही है, हमने जो इन जनरल are के लिए किया, आर वेक्टर के लिए किया, हम एक्स वेक्टर के लिए भी कर सकते हैं। एक्स यानी कि एक्स डी एम मतलब उस एलिमेंट का मास मल्टीप्लाइड बाय उस एलिमेंट का एक्स कोऑर्डिनेट। इसका हम इंटीग्रल करेंगे। बेसिकली बच्चों ये जो है आपका डी एम जो है ये एक फंक्शन के फॉर्म में आएगा। उस फंक्शन को हम यानी एक्स उसकी लोकेशन को हम एम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे और कैपिटल एम तो आपको सिस्टम का मास होगा। तो यहाँ पे कुछ आपको थोड़ा सा इंटीग्रेशन का भी प्रयोग करना पड़ेगा, कुछ फंक्शंस भी मिलेंगे कि ज़रूरी नहीं है कि ये जो इसका Mass Distribution है वो यूनिफॉर्म हो। कंटिन्यूअस तो होगा बच्चों, लेकिन यूनिफॉर्म होना मतलब कि हर जगह एक समान हो, ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। तो इसी तर्ज पे हम वाई कोऑर्डिनेट और जेड कोऑर्डिनेट भी निकाल सकते हैं। ये फॉर्मूले बच्चों नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री, यानी कि ये तीनों ही फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप एकदम याद कर लें। और इनका एप्लीकेशन पार्ट क्या है, हमें इसे अप्लाई करना है कैसे, ये हम आगे देखते हैं। तो ज़रा जो सीखा है कंटिन्यूअस बॉडीज़ के लिए, Continuous Mass Distribution के लिए जो हमने Centre of Mass का कंसेप्ट सीखा है, आइए हम उसे अप्लाई करके देखते हैं। आपके लिए सवाल है, एक यूनिफॉर्म रॉड है जिसका मास m है, उसकी लंबाई, उसकी लेंथ L है, आपको उसका Centre of Mass मालूम करना है।
अब आप में से कुछ तेज़ विद्यार्थी ये सोच रहे होंगे कि सर यूनिफॉर्म रॉड है तो आपने तो पहले ही वीडियो में बताया था कि अगर Mass Distribution यूनिफॉर्म है तो उसकी लंबाई में जो उसका मिड पॉइंट होगा वही उसका Centre of Mass होना चाहिए। ठीक है बच्चों, इस बार आप मैथमेटिकली सॉल्व करिए और मुझे आंसर बताइए। तो सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। बच्चों, हमने जो कंटिन्यूस बॉडीज़ के लिए Continuous Mass Distribution के लिए सीखा, हम वो मेथड यहाँ पे अप्लाई करेंगे इंटीग्रेशन वाला। तो पहला स्टेप क्या है बच्चों कि आपको एलिमेंट कंसीडर करना है। मैंने जो कि ये रॉड एल लंबाई वाली रॉड में मैंने एक छोटा सा मास एलिमेंट लिया, एक उसका एक छोटा सा टुकड़ा लिया जिसकी विड्थ मैंने dx मानी और उस मास एलिमेंट की मैंने उसके एक सिरे से एक एंड से दूरी x मान ली। आप किसी भी एंड को ओरिजिन पे कंसीडर कर सकते हैं सिंप्लिसिटी के लिए, इससे आपकी कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। अब मैं क्या करूँगा, इस मास एलिमेंट के लिए सॉल्व करूँगा। तो जो मेरा स्टैंडर्ड फॉर्मूला है मैं यहाँ पर अप्लाई करके देखता हूँ। अच्छा बच्चों, मुझे ये बताइए, ये जो मास एलिमेंट मैंने लिया है इसका भी कुछ मास होगा। अगर टोटल रॉड का मास कैपिटल एम है तो इसका भी कुछ मास होना चाहिए। वो कैसे मालूम करें, देखते हैं। चूँकि रॉड यूनिफॉर्म है बच्चों, तो हम एक फंक्शन या एक दूसरा फिजिकल क्वांटिटी लैम्डा से हम इसे डिफाइन कर सकते हैं। तो lambda is the mass per unit length, यानी कि हर एक उसकी पर यूनिट लेंथ में कितना मास डिस्ट्रीब्यूटेड होगा ये वो दर्शाता है लैम्डा। तो हम डीएम को लैम्डा डीएक्स लिख सकते हैं कि अगर पर यूनिट लेंथ में लैम्डा जितना मास कंसंट्रेटेड है तो डीएक्स विड्थ की जो लेंथ होगी उसमें लैम्डा डीएक्स मास कंसंट्रेटेड होगा। अच्छा, तो अब अगला स्टेप है कि आप डीएम की वैल्यू वापस इस फॉर्मूले में पुट करें और इसे सॉल्व करें। जी हाँ, हमने पुट कर दिया। एक्स तो एक्स ही होगा, चूँकि वो आपके ओरिजिन से आपके एलिमेंट की क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट है, एक्स दूरी है, और डीएम की वैल्यू आपने लैम्डा डीएक्स तो रख ही दी। अब आप ये समझिए बच्चों, अगर आपको पूरी रॉड के लिए कंसीडर करना है तो आपको एलिमेंट की इनिशियल पोजीशन उसके एक एंड पे लेनी होगी और दूसरी पोजीशन उसके दूसरे एंड पे लेनी होगी। तभी हम इन छोटे-छोटे एलिमेंट्स को, इन छोटे-छोटे एलिमेंट्स के कॉम्बिनेशन से हम एक पूरी रॉड तैयार कर पाएँगे।
तो बस आगे तो मैथमेटिक्स है, बहुत ही छोटा सा इंटीग्रेशन है, बहुत आसान इंटीग्रेशन है। X का हमें x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करना है, ये एक्स स्क्वायर बाय टू होगा। आपने यहाँ पे बस लिमिट पुट करनी है ज़ीरो से एल तक, जैसा कि मैंने बताया ज़ीरो रॉड के एक एंड को रिप्रेजेंट कर रहा है, एल रॉड के दूसरे एंड को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो सॉल्व करने पे x की वैल्यू यानी कि Centre of Mass के x coordinate की वैल्यू एल बाय टू निकल के आई। तो बच्चों वही सिद्धांत जो हमने सीखा सबसे पहले वीडियो में, यहाँ पर हमने उसको मैथमेटिकली प्रूफ किया। अब हमने रॉड के लिए तो ये प्रूफ कर पाए, लेकिन बेसबॉल बैट या गदा के केस में थोड़ा सा मुश्किल जाएगी, क्योंकि वो दोनों भी कंटिन्यूस बॉडीज़ तो हैं, लेकिन उनका जो Mass Distribution है बच्चों वो यूनिफॉर्म नहीं है। तो वो अगर किसी फंक्शन से हम डिफाइन कर लें तो हमारे लिए थोड़ा सा सहूलियत हो सकती है। अब यहाँ पे हमने y और z इसलिए माना है, हमने ये एज्यूम कर लिया है बच्चों कि ये रॉड बहुत मोटी नहीं है, ये शीट अगर होती तो हम वहाँ पे y coordinate भी इसका निकालते इसके Centre of Mass का। तो फाइनली यही आंसर हमारा निकल के आया कि रॉड के सेंटर पे इसका Centre of Mass लाई कर रहा है, बशर्ते रॉड का Mass Distribution यूनिफॉर्म होना चाहिए। ये आप रटेंगे नहीं कि रॉड है तो सेंटर में ही होगा, यूनिफॉर्म रॉड है तो सेंटर में होगा बच्चों। अब यहाँ पे आपकी स्क्रीन पर कुछ सुंदर सुंदर चित्र बने हुए हैं। आप ये समझिए कि जो चारे, चारों ऑब्जेक्ट आपकी स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहे हैं, ये कैसे हैं? ये सिमेट्रिक ऑब्जेक्ट्स हैं बच्चों। सिमेट्रिक मतलब कि किसी पॉइंट या किसी एक्सिस के अबाउट अगर आप इसको विभाजित कर दें, टुकड़े-टुकड़े कर दें इसके अलग-अलग, तो वो टुकड़े एक समान होंगे, वो सिमेट्रिक होंगे, वो एक दूसरे की कॉपी होंगे। जैसे अगर मैं ये जो पॉइंट है, ये बिंदु है, ये आपके इस रेक्टेंगुलर शीट के दोनों डायगोनल्स का इंटरसेक्शन पॉइंट होगा। इस पॉइंट के अबाउट जो मास होगा वो इस शीट के लिए यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। सिमिलरली इस क्यूबॉइड के लिए ये जो बिंदु होगा ये इनके अपोजिट फेसेस वाले वर्टाइसेस को ज्वाइन करने वाले डायगोनल का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा। सिमिलरली ये आपके एक इक्विलेटरल ट्रायंगल के सेंट्रॉइड को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बेसिकली ये जो फिगर्स हैं ये सिमेट्रिकल बॉडीज़ के फिगर्स हैं, तो इनका जो ज्योमेट्रिकल सेंटर होगा वही इनका Centre of Mass होगा। तो ये फैक्ट है, आप इसे याद कर लें, ये इससे सहूलियत होती कई बार क्वेश्चंस में समय हम बचा लेते हैं। The centre of mass of homogeneous bodies, a body with uniformly distributed mass, lie at their geometric centers.